हेलो फ्रेंट्स मैं हूं आर के और आज में आपको दिखाऊंगा कैसे आप Google फोटो पे जो आपने फोटो डाल रखे होते हैं, अपलोड कर रखे होते हैं उनको कैसे हम एक क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, चाहें आपके 500 फोटो पड़े हों, 100 हों, 200 हों, 1000-2000 फोटो पड़े हों, उन सभी को एक साथ एक क्लिक करके कैसे डाउनलोड कर सकते हो अपने मोबाइल में, तो यहाँ पर दिखिए मैंने गूगल फोटो की एप ओपन करक तो एक एक करके अगर मैं फोटो डाउनलोड करूंगा तो पूरा दिन लग जाएगा हो सकता है दो चार दिन लग जाए इसलिए हम देखेंगे कि कैसे हम एक साथ इन सभी को डाउनलोड कर सकते हैं पांच मिर्ट के अंदर तो सबसे पहले आपको यह एप उपन करनी है गूग नमबर पर दिखिए यहां पर जैसे यहां पर क्लिक करेंगे तो यह आपको इस जगह पर यहां पर पहुंचा देगा अब यहां पर आपको पहला ऑप्शन होम का मिलेगा दूसरा परसनल इंफो का मिलेगा और तीसरा डाटा एंड प्राइवेसी का मिलेगा डाटा एंड प प्राइवेसी पर क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद इस तरह से स्क्रोल डाउन करना है, थोड़ा सा नीचे हम जाएंगे, इस तरह से स्क्रोल डाउन करते जाएंगे, ठीक है और यहां पर नीचे जब आप आ जाओगे तो यहां पर apps and service का एक option मिलेगा, यहां पर आपको Gmail ID, photos यूट्यूब और जो भी आपने लॉगिन कर रखे होंगे इसी इमेल आइडी के जरीए वो सारी एप्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी यहाँ पर हमें गूगल को फोटो का जो आप्शन है यहाँ पर यह देख रहे हो इस पर क्लिक करना है अगर बाइचंस यहाँ पर इ बेशबोरड खुल गया। और यहाँ पर पहला जिमेल आइडी का यहाँ पर देटर डाउनलोड करने का उपशन आ गया है। दूसरा गूगल के जो फोटो स की एप है उसमें हमारा второй फोटो पढ़ हुए उनको यहाँपर डानलोड करने का उप्शन मिल गया तो यहाँपर डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और एक फाइल डाउनलोड होगी वो फाइल आपको एक्स्ट्रेक्ट करनी पड़ेगी अभी बस डाउनलोड करके मैं आपको दिखाता हूँ डाउनलोड करके हम एक्स्ट्रेक्ट भी करेंगे तो यहाँ पर सिर्फ डाउनलोड पर क्लिक कर देन तो यहाँ पर कुछ भी आपको select करने की जरुवत है नहीं, यहाँ पर बस next step यहाँ पर दिया गया होगा, blue color में, यहाँ पर click कर देना है next step पे, ठीक है, click करने के बाद एक नया page आपका open हो जाएगा, यहाँ पर थोड़ सा scroll down करोगे, ठीक है, यहाँ पर, तो यहाँ पर हमार करने का option है, यहाँ पर 2GB automatically लगा है, आपके बहुत ही ज़्यादा photos है, 5000-6000 photos पड़े हैं, तो यहाँ पर maximum size आप select कर सकते हो, 50GB तक ठीक है, यहाँ पर 2GB ही रहने देते हैं, क्योंकि मेरे थोड़ से ही photo है, वो तो 100 MB में होंगे, ठीक है, तो 2GB ही रहने देते हैं, अगर देते हैं, यहाँ पर कुछ भी बदलने की ज़रुत नहीं है, और उसके बाद यहाँ पर create export का एक option रहेगा, यहाँ पर click करेंगे, यहाँ पर जैसे click करोगे, तो यहाँ पर देखें लिखके आ गया है, कि यहाँ आपकी file जो है, हमने email ID पर आपके भेज़ दिये, इस email ID पर जिस पर हमने photo डाल लखे हैं, ठीक है, एक बार इसको back कर देते हैं, और यहाँ पर Gmail open कर लेते हैं, Gmail open करने के बाद देखिए, हमने email ID यहाँ पर यही अपनी open कर रखी है, और एक बार इसको refresh करेंगे, तो देखिए हमने एक email मिल गया है, अब हो सकता है, आपके बहुत ज़ यह उसका download link भेजता है, तो हो सकता है, 10-15 मेट लग जाएं, ठीक है, तो हो सकता है, तुरंत आपका email ना मिले, अगर आपके ज़्यादा photo होंगे, तो आपको इंतजार कर लेना है, आदे घंटे, ठीक है, आपको इस तरह से email मिल जाएगा, Google take out का, यहाँ पर click करना है, जैस उससे पहले यह आपसे password मांगेगा, क्योंकि इसको पूछ रहा है कि कहीं है, आप ही download कर रहे हो ना, इन photos को, तो यहाँ पर जो भी आपका email, यहाँ पर email का password है, वो यहाँ पर आपको डाल देना है, पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर next पे click करना है, जैसे ही next पे देख क्लिक करूँ download के section में जाऊं, तो यहाँ पर देखिया हमारा जो file हमने अभी download पे लगाई थी, वो यहाँ पर file हमारी download हो रही है, तो थोड़ा सा wait कर लेते हैं, हमारी file पूरी तरह से यहाँ पर download हो जाए, देखिए हमारी यहाँ पर file download हो चुकी है, simply यहाँ पर हम back कर देत है, तो जैसे ही search करोगे तो यहाँ पर app मिल जाएगी, RAR की, तो यहाँ पर इस तरह की आपको app मिलेगी, इसको आपको download कर लेना है, तो मैंने इसको पहले ही download कर लखा है, चलिए इसको open करते हैं, open करने के बाद यहाँ पर इस तरह से आपके पूरी file से यहाँ पर open हो जाए अब यहाँ पर हमें download section में जाना है, क्योंकि जो हमने file download करी थी, वो हमारे download section में हमको मिलेगी, तो यहाँ पर download section में हम click करेंगे, एक बार download section पर जैसे ही click करेंगे, थोड़ा सा नीचे जाएंगे, तो यहाँ पर देखिए take out, जो file हमने download करी थी, वो यही वाली file है, ठीक है यहाँ पर 59 MB की फाइल है, इस पर एक बार आपको tap करके रखना है, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से इसको दवा के रखोगे, hold करके, तो यहाँ पर यह option मिल जाएंगे, आपको extract here या extract file, दो options मिलते हैं, आपको photos कहाँ पर extract करने हैं, ठीक है, तो यहाँ पर extract file पे click करेंगे, extract file पे जैसे ही आप click करोगे, तो यहाँ पर उपर destination चूज करने का option रहेगा, कि किस folder में आपको यह extract करनी है, तो यहाँ पर browse पे click करेंगे, browse पर click करने के बाद यहाँ पर आप चाहें, तो अपने मर्जी का कोई folder यहाँ पर select कर सकते हो, तो यहाँ पर उपर वाले option पे click करत यहाँ से कोई एक folder हम चुन लेते हैं, new album या फिर new folder देखते हैं, कोई हमें मिलता है तो, तो यहाँ पर देखिए हम एक new folder हमारा एक पड़ा हुआ है, पहले से बना हुआ, new folder के नाम से इस पर click करते हैं, और नीचे के side में यहाँ पर ok का option मिलेगा, ok पे click करेंगे, तो यहा यहाँ पर देखिए storage और उसके बाद new folder यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ नीव folder में हमारा यह file extract होगी, उसके बाद simply बस आपको यहाँ पर ok कर दिना है, जैसे ही ok करोगे यहाँ पर file extract हो जाएगी आपकी पूरी की पूरी, बस हमारा काम हो गया, simply कर देते हैं, back यहाँ gallery open करते हैं, और यहाँ पर gallery जैसे ही मैं open करूँगा, तो यहाँ पर देखिए यह नए photos हमारे यहाँ पर load होना शुरू हो गए हैं, यहाँ पर gallery में नए photos हमारे आ चुके हैं, तो जो photo वहाँ पर पड़े हुए थे, वो सारे photos यहाँ पर इस तरह से आपको देखने को मिल ज होंगे, तो हमारे photos यहाँ पर आ चुके हैं हमारे gallery में, और अगर आपको अंदर से जाके file manager में देखना है, तो यहाँ पर file manager पर जाके देख सकते हो, file manager में यहाँ पर अगर मैं download यहाँ पर new folder जो हमने जिसमें डाले थे, new folder पर click करते हैं, take out का देखिए option है, यहाँ पर click कर date के हैं, ठीक है, तो यहाँ पर यह हमारे photos इस तरह से आपको देखने को मिल जाएंगे, और direct देखना है तो gallery में open करके आप देख सकते हो, तो इस तरह से आप अपने google के photos यहाँ पर download कर सकते हो, एक साथ, कुछ भी problem आती है, तो comment box मताना मिलते हैं next video में, तब तक के लिए, बाइ बाइ